जय हिंद, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरे प्यारे भाई, प्यारे मित्र, UP PET 2022 के रिजल्ट को लेकर के एक अच्छी अपडेट मिली है। और गाइज ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि कल यानी कि 16 जनवरी को रिजल्ट जारी किया जाएगा UP PET का। मेरे प्यारे भाई, इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि UP PET में गाइज एक अच्छी खुशखबरी देखने को मिल रही है कि UP PET 2022 से रिलेटेड गाइज 14,000 से भी अधिक नए पदों पर भर्तियां होने वाली हैं। ठीक है मित्र, तो इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता दें गाइस, ये देख लीजिए यहाँ पर ये आज एक अपडेट मिली है, पीईटी 2022 नतीजे सोमवार को आएंगे। यहाँ पर आप देखिए लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा। एक मिनट कलर चेंज कर लें ताकि आपको बेहतर दिखे। देखो, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि गाइस पीईटी 2022 परिणाम 16 जनवरी को जारी कर सकता है। परिणाम जारी होने के बाद समूह ग के पदों पर रुकी हुई भर्ती प्रक्रिया एक बार फिर से शुरू हो जाएगी। आयोग सूत्रों के मुताबिक पीईटी परिणाम लगभग तैयार कर लिया है। सैंतीस पॉइंट फाइव सिक्स अभ्यर्थियों ने पंजीकरण करा था, यानी कि गाइस सैंतीस लाख से भी अधिक अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था। और आपने देखा ही कि गाइस कितनी ज़्यादा भीड़ थी UP PET के एग्ज़ाम में। और मेरे प्यारे भाई, इसके जो परिणाम हैं ये बताया जा रहा है, यानी कि जो इसका रिजल्ट है बताया जा रहा है कि कल यानी 16 जनवरी को जारी किया जाएगा। अब मेरे प्यारे भाई, जैसे ही इसके बारे में अपडेट मिलती है, यानी कि रिजल्ट जैसे ही जारी किया जाता है, मैं तुरंत आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे और आप अपना रिजल्ट आसानी से देख पाएँ। मेरे प्यारे भाई, आपको बता दें कि UP PET 2022 से संबंधित जितनी भी सारी लंबित भर्तियां यानी जो गाइस पेंडिंग पड़ी हुई भर्ती प्रक्रिया है वो आपकी फिर से शुरू कर दी जाएगी। इसके साथ साथ गाइस और भी 14,000 से नए पदों पर अधिक भर्तियां होने वाली हैं। देखिए इसमें गाइस जूनियर असिस्टेंट के 5,000 से भी अधिक पद हैं एंड गाइस कृषि प्राविधिक के 3,500 से भी अधिक पद हैं, ग्राम विकास अधिकारी के 2,100 पद हैं और ग्राम पंचायत अधिकारी के 2,500 पद हैं। अब मेरे प्यारे भाई देखो, ये एग्जैक्ट डाटा नहीं मिल पाया है, लेकिन गाइस बताया जा रहा है कि जो जूनियर असिस्टेंट के पदों पर भर्ती होगी वो लगभग 5000 से अधिक पद हैं और जो कृषि प्राविधिक की भर्ती होगी गाइस इसमें 3500 भी अधिक पद हैं और ग्राम विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत अधिकारी इन दोनों को मिलाकर के गाइस 2100 प्लस 2500 यानी कि गाइस कहा जाए तो लगभग 4600 से भी अधिक पदों पर ये आपकी भर्ती प्रक्रिया होगी। इसके साथ साथ गाइस आपने देखा है कि और भी अच्छी अच्छी अपडेट गाइस मिल रही हैं। और मेरे प्यारे भाई आपको बता दें कि ये सारी भर्ती प्रक्रिया जो है ये इसी वर्ष शुरू की जाएगी, यानी कि 2023 में ये सारी भर्ती प्रक्रिया आपकी शुरू की जाएगी। क्योंकि आप जानते हैं गाइस कि अगले वर्ष चुनाव है और चुनाव की वजह से जितनी भी सारी भर्तियाँ होती हैं वो सारी जितनी भी पेंडिंग पड़ी होती हैं गाइस, वो सारी की सारी भर्तियाँ फिर से शुरू कर दी जाती हैं। तो मेरे प्यारे भाई तैयारी में लग जाइए, जी जान शिद्दत के साथ तैयारी करते रहिए और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता दीजिएगा कि आप किस एग्ज़ाम पर ज़्यादा फोकस दे रहे हैं, किस एग्ज़ाम को लेकर के आप टारगेट कर रहे हैं, ठीक है मित्र, ताकि मैं आपके तैयारी में और भी मदद कर पाऊँ, आपकी मैं थोड़ी बहुत हेल्प कर पाऊँ। तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा मित्र कि आप किस एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हैं या फिर किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। और जो इसका परिणाम है पीईटी 2022 का, ये कल यानी 16 जनवरी को जारी कर दिया जाएगा। जैसे ही अपडेट मिलती है मैं आपको तुरंत इन्फॉर्म कर दूंगा गाइस। जैसे ही रिजल्ट जारी किया जाता है, रिजल्ट को देखने की लिंक और कैसे आप देख पाएंगे वो सारी गाइस जानकारी मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे, ठीक है मित्र। तो यही जानकारी आप सभी को देना था। और हाँ, एक बात आपको और बता दें गाइस कि आप अपने एग्जाम की तैयारी करते रहिएगा, भर्ती तो आएगी पक्का है गाइस। चौदह हज़ार से भी अधिक नए पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है और यहाँ पर बता भी दिया गया है, देख सकते हैं आप कि गाइस परिणाम जारी होने के बाद समूह ग के पदों पर रुकी हुई भर्ती प्रक्रिया एक बार फिर से शुरू कर दी जाएगी, ठीक है। और गाइस बता दिया गया कि जैसे ही पीटी का रिजल्ट जो है ये जारी किया जाता है उसके बाद फिर से शुरू की हुई भर्ती प्रक्रिया जो है शुरू कर दी जाएगी। तो मतलब मेरे प्यारे भाई कि रिजल्ट जैसे आपका 2022 का आता है परिणाम 2021 के पेट की वैधता खत्म हो जाएगी और उसके बाद जितनी भी भर्तियां हैं गाइस वो फटाक फटाक से निकाली जाने लगेंगी और भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, ठीक है। हालांकि गाइस ऐसा बताया जा रहा है, अब ये सब कुछ तो डिपेंड करता है गाइस जो आयोग है यूपी ट्रिपल एस सी है ना। अब क्या बताएं यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के ऊपर गाइस अब समझते ही हैं मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि कितना अच्छा आयोग है, कैसे क्या काम करता है वो समझ रहे होंगे आप, है ना। गाइस पीटी का एग्जाम आप कब दिए थे? सितंबर में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी आपका चल रहा है और गाइस इतने दिनों बाद रिजल्ट आने की बात की जा रही है। हालांकि गाइस अभी कोई फुल अपडेट भी नहीं मिल पा रही है, जब तक लिंक ना आ जाए गाइस रिजल्ट देखने की तब तक कुछ कहा भी नहीं जा सकता है। लेकिन बताया गया है कि कल तक जारी किया जाएगा तो हो सकता है कि रिजल्ट जारी कर दिया जाए, ठीक है। जैसे ही अपडेट मिलती है तुरंत मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और मेरे प्यारे भाई कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा कि आप किस एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ताकि मैं आपकी थोड़ी बहुत मदद कर पाऊँ, ठीक है मित्र। तो यही जानकारी आप सभी को देनी थी। मिलते हैं इसके बाद एक और नई खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जी जान शिद्दत के साथ मेहनत करते रहिए गाइस। सफल तो होना ही है एक ना एक दिन, तो गाइस आपको सक्सेस मिलेगी ही, सरकारी नौकरी आपकी पक्की है, बस आप मेहनत करते रहिए और जी जान शिद्दत के साथ लगे रहिए। मिलते हैं इसके बाद एक और नई खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।